हेलो गाइस, आप सबको PRITI का प्यार भरा नमस्कार। आज हम पुराने कपड़े का रीयूज़ करेंगे और बनाएँगे एकदम अच्छे वाले जूते। तो मैंने ये एक पुरानी जीन्स ले ली है, जो आधी पहले भी मैंने यूज़ की थी वीडियो में। अभी ये आधा बचा है तो मैं इसका वापस यूज़ करने वाली हूँ। तो मैंने मेरे नाप का एक जूता ले लिया है और इस तरह से उसे ड्रॉ कर लिया और फिर उसी नाप का मैंने कट कर लिया। ये एक साइड का पाव कट हो गया। अभी पैंट का दूसरा पाव हम लेंगे और नीचे से हमें एकदम सीधा कट कर लेना है। फिर 7.5 इंच पे मार्क करेंगे और इसे भी कट कर लेंगे। अभी यहाँ से हमें एकदम सीधा इसे भी कट कर लेना है, पूरा स्ट्रेट चाहिए। इसमें क्रॉस रहेगा तो वो निकाल दीजिए, कट कर दीजिए। फिर जो सीधा है वहाँ से 4 इंच पे ऐसे मार्क कर लेना है, सीधी लाइन बना लेनी है। 7.5 इंच बाय 4 इंच का ऐसा बॉक्स कट कर लेना है। ये दो पीस है, दोनों पैर के लिए ये साथ में ही कट होंगे। ऐसे दो पीस हमें कट कर लेने हैं, तो ये दो अलग-अलग हो जाएँगे अभी। और अलग-अलग करने से पहले हम इसे बीच में से ऐसे फोल्ड करेंगे और इसमें शेप देंगे। जो फोल्ड किया है वहाँ से हमें आधा साइड अंदर की साइड मार्क करना है और आधा इंच दूसरी साइड सामने की साइड, और फिर ऐसे क्रॉस में लाइन बना लेनी है। खुली साइड है वहाँ पे ऐसे क्रॉस में लाइन बना लेंगे और फिर कट कर लेंगे। दोनों साइड हमें ऐसे ही करना है। जहाँ पे फोल्ड किया है वहाँ पे हमें आधा इंच का मार्क करना है और फिर क्रॉस। और अभी कोई भी एक साइड ले लीजिए जहाँ पे खुली है वहाँ पे, और आधा इंच पे मार्क कीजिए और वहाँ पे भी ऐसे क्रॉस में लाइन बना के वो भी कट कर दीजिए। जो आधा इंच हमने मार्क किया है वो आगे की साइड हमारा आएगा तो वो कम रहती है, तो आगे की साइड याद रहे इसके लिए मैंने इधर मार्क कर लिया है चारों साइड। अभी ये सोफे का कवर ले लिया है जो पुराना है, इसका यूज़ मैं इसे अंदर अस्तर में करूँगी। तो इसे बीच में से ऐसे फोल्ड कर लूँगी और जो नीचे का हिस्सा है जो पैर के नीचे आता है वो हिस्सा डबल रखूँगी और जो ऊपर की साइड आएगा वो मैं सिंगल सिंगल यूज़ करूँगी। पैर के नीचे आता है वो थोड़ा थिक होना चाहिए, इसके लिए मैं इसे डबल ले, ले रही हूँ। अभी ये हो गया, अभी इसे अलग कर लूँगी और सीधी साइड ऊपर ही रखनी है और फिर स्टिच करना है। स्टिच करने से पहले जो ये हिस्सा है उसमें हमें पहले सेंटर का मार्क कर लेना है। बीच में सीधी साइड सेंटर का मार्क करना है, जो उल्टी साइड है वहाँ पे नहीं। और फिर ये चारों हिस्सों को स्टिच करके जोड़ लेना है।
ये देखिए, ये जोड़ के हो गया। अभी जो एक्स्ट्रा है उसे हम कट कर लेंगे। वो ये कट हो गया। अभी ये पैर का कोई एक भाग लेंगे और बीच में ऐसे ऊपर की साइड का हिस्सा है वहाँ पे हम मार्क कर लेंगे और फिर वहाँ से 2.5 इंच का मेज़रमेंट लेके मार्क करेंगे। और ये साइड हमें तीन इंच का मेज़रमेंट लेना है और मार्क कर लेना है। जो पैर की अंदर की साइड का जो बड़ी उंगली है वहाँ का हिस्सा है, वहाँ पे 2.5 इंच रखना है और जहाँ छोटी उंगली है वहाँ पे तीन इंच पे मार्क करना है। और यही मार्क जो है वो दूसरा पीस इसके ऊपर रखेंगे और दबाएँगे, प्रेस करेंगे तो उसके ऊपर भी मार्क हो जाएगा और उसे डार्क कर लेंगे। इस तरह से करने से हमारे दोनों पैर एक साइड के नहीं होंगे, अलग-अलग होंगे। अभी ये मैंने दूसरा पुराना एक कपड़ा ले लिया है, उसमें से नीचे की साइड से मैंने ये ऐसी क्रॉस में पट्टियाँ कट कर ली है और ये पट्टी ऐसे मैं स्टिच करूँगी। यहाँ पे रखूँगी, ये पीस नीचे वाला है वो उल्टा रखना है और यहाँ पे दोनों साइड आमने सामने स्टिच कर लेना है। ये पट्टी टू इंच की मैंने कट की है। ये देखो, ये स्टिच हो गया। अभी इसे सीधी साइड करेंगे और फिर डबल फोल्ड करके इसे भी स्टिच कर लेंगे। दोनों साइड ऐसे ही करना है, दोनों पीस में भी सेम इसी तरह से करना है। अभी जो हमने आगे की साइड किया था वो हमें याद रखना है और वहाँ पे मार्क किया था वो डबल मार्क कर लेंगे। अभी ये जो कपड़ा मैंने लिया था उसमें ऐसी नोट्स थी तो वो नोट्स भी मैं निकाल लूँगी और इसका जो बीच में मैंने सेंटर मार्क किया था वहाँ इसे लगाऊँगी। अगर आप डोरी नहीं लगाना चाहते तो बो बना के भी बीच में लगा सकते और ना कुछ लगाना चाहे तो भी नहीं लगाया तो भी चलेगा, ये अच्छा दिखे इसके लिए मैं लगा रही हूँ। अभी 3.5 इंच का मैंने दो टुकड़ा लिया था, उसको बीच में से कट कर लिया और फिर ऐसे बीच में से फोल्ड करूँगी और डोरी के साथ इसे भी स्टिच कर लूँगी। ऐसे रखना है इसे, जो सीधी साइड है वो ऊपर की साइड आनी चाहिए और नोट्स को लास्ट में और फिर थोड़ा हिस्सा फोल्ड करके स्टिच कर लेना है। और अभी इसे कर लेंगे हम सीधा, तो ये हमारा ऐसा लटकन जैसा बन जाएगा। दोनों में ऐसे ही किया है मैंने। और अभी ऐसे फोल्ड करूँगी और जो बीच में सेंटर का मार्क किया था वहाँ पे इसे ऐसे रखूँगी। जो छोटा हिस्सा है उस, उस साइड हमें ये लटकन है वो नीचे की साइड आए, इस तरह से हमें स्टिच करना है। अभी बीच में ऐसे मैं स्टिच कर लूँगी। ये स्टिच हो गया और अभी ये हिस्सा है ये इसमें मैं अटैच करूँगी। तो ये जो छोटा हिस्सा है वो आगे की साइड रखना है और इस तरह से हमें स्टिच कर लेना है। दूसरी साइड भी जो मार्क किया था वहाँ पे हमें रखना है और स्टिच कर लेना है। दोनों पार्ट में सेम इसी तरह से स्टिच करके इसे रेडी करना है।
ये देखिए दोनों में स्टिच हो गया। अभी यहाँ पे नीचे की साइड हम पाइपिंग अटैच करेंगे तो उसके लिए भी मैंने जो कपड़ा लिया था पुराना, उसमें से पट्टियाँ कट की थी, उसमें मैंने जॉइंट करके एक लंबी पट्टी बना ली है और जहाँ से हम लगाएँगे वहाँ पे आधा इंच पहले अंदर की साइड फोल्ड करेंगे, फिर यहाँ से स्टिच करते जाएँगे और पूरे में ऐसे ये पट्टी लगाएँगे। और जहाँ पे आधा इंच फोल्ड किया है उसके ऊपर जो जो कपड़ा आए और एक्स्ट्रा वो, वो कट कर लेंगे, वहाँ तक ही हमें लगानी है। आधा इंच फोल्ड किया है उसके ऊपर आधा इंच आना चाहिए उतना ही। दोनों में मैंने सेम इसी तरह से किया है। अभी ये पट्टी ऐसी बाहर निकालेंगे और डबल फोल्ड करेंगे और कर लेंगे इधर स्टिच, तो ये हमारी पाइपिंग बन जाएगी और
यहाँ से धागे भी बाहर नहीं निकलेंगे, तो ये पूरी कवर होके रेडी होगी। इसी तरह से दूसरे जूते में भी कर लेना है। ये देखिए हमारे जूते बन के रेडी है। कितनी अच्छी फिनिशिंग के साथ ये बन के रेडी होते हैं। ये वॉशेबल है तो आप इसे वॉश भी कर सकते हैं। और नीचे की साइड हमने सोफे का कवर अटैच किया है तो नीचे की साइड भी एक एकदम थिकनेस के साथ बन के रेडी हुई है। मैं आपको इसे पहन के दिखाती हूँ तो ये पहनने में भी एकदम कंफर्टेबल है। तो आपको कैसे लगे ये जूते कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए, लाइक शेयर, और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत, जय हिंद।